hello friends, नमस्ते। आज हम बनाएंगे कस्टर्ड जेली शरबत। बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है और जेली मैंने बिना अगर अगर जेलेटिन और जेली पाउडर के बनाया है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट्स और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम जेली बनाएंगे। तो यहाँ पे एक पैन में मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है और चार से पाँच चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे पाँच चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दिया है और मिठास के लिए दो चम्मच चीनी डाल देंगे। और अब इन सबको पहले अच्छे से घोल लेंगे, इसमें कोई लम्स या गुठली नहीं रहना चाहिए। और इसके बाद हम इसे गैस पे रखेंगे और यहाँ पे अब मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। और चार से पाँच मिनट में ही देख सकते हैं कितनी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। तो अब मैं यहाँ पे एसेंस डाल रही हूँ। तो ये ऑरेंज एसेंस है, आप कोई भी एसेंस डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और अब हम इसे एकदम अच्छी तरह से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बबल्स आ रहे हैं बड़े-बड़े। तो अब मैं फ्लेम को बंद कर दूँगी और मैं इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर दूँगी। तो हम जेलेटिन दो कलर में बनाएंगे और यहाँ पे मैं हरा फूड कलर डाल रही हूँ और अब इसे मिला लेंगे और इसे एक प्लेट में डाल देंगे। और अब इसे सेट होने के लिए रख देंगे। और दूसरे में मैं लाल कलर डाल रही हूँ और इसे भी हम प्लेट में डाल लेंगे। और अब ये दोनों कलर की जेली तैयार है। तो अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए, जिससे ये एकदम अच्छी तरह से सेट हो जाएंगे। और यहाँ पे मैं सब्जा सीड ले रही हूँ, तो कुमारिया सीड बोलते हैं इसको, या सब्जा भी बोल सकते हैं। और इसे दो चम्मच पानी में डाल के छोड़ देंगे। और अब हम साबूदाना पका लेंगे। तो यहाँ पे मैंने साबूदाना को आधे घंटे पहले पानी में भिगा लिया था और उबलते हुए पानी में इसे डाल देंगे। और यहाँ पे चलाते हुए चार से पाँच मिनट ही पकाएंगे हम। और जैसे ये थोड़े से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे, इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। और अब मैं इसे छान लूँगी। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा ठंडा पानी डाल रही हूँ, जिससे कि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी और इसमें जो चिपचिपापन है वो भी निकल जाएगी। और अब हम इसे साइड में रख देंगे।
और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दूध, तो इसे मैंने गैस पे रख दिया है। और यहाँ पे थोड़ा सा दूध मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और इसमें हम दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और इसे घोल लेंगे। और यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर वाला दूध ठंडा है। और यहाँ पे दूध में उबाल आ रही है, तो अब धीरे धीरे कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और चलाते हुए डालेंगे। और यहाँ पे मिठास के लिए मैं मिश्री डाल रही हूँ। और अब हम इसे चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे, जिससे कि कस्टर्ड पाउडर का जो कच्चापन है वो निकल जाएगा। और यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, तो अब मैं यहाँ पे थोड़े से काजू और बादाम काट के डाल दूँगी, तो इससे हमारे शरबत में बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये चार से पाँच मिनट तक हमने इसे पका लिया है और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे भी हम एकदम अच्छी तरह से ठंडा करेंगे। और ये शरबत है इसलिए इसे हम ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करेंगे। तो चलिए हमारी जेली एकदम अच्छी तरह से सेट हो चुकी है, तो अब हम इसे कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़े से बड़े बड़े पीसेस में कट कर रही हूँ। और यहाँ पे दूध भी ठंडा हो चुका है, तो अब हम सारी चीज़ें मिला लेंगे। तो यहाँ पे हम साबूदाना डाल देंगे, तुकमारिया सीड भी डाल देंगे। और अब जेली भी डाल देंगे। तो ये अभी चिपचिपी लग रही होगी आपको, जैसे ही ये दूध में जाएगी एकदम अलग-अलग हो जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। जिस तरह के आप फालूदा खाते हैं उसी तरह से ये लगेगी। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ें मिला ली है और ये शरबत बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं शरबत कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आप गर्मियों में इस शरबत को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही आसान रेसिपी है। और उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आई होगी।